नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जुलाई के दूसरे हफ्ते देवघर आएंगे पीएम मोदी। विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेले से ठीक पहले बाबा नगरी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचने वाले हैं। बताया जाता है कि प्रधानमंत्री के देवघर आगमन को लेकर तिथि व समय भी निर्धारित हो चुका है, लेकिन घोषणा के लिए पीएमओ की हरी झंडी का इंतजार किया जा रहा है। वैसे अभी तक के कार्यक्रम के अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जुलाई माह के दूसरे सप्ताह में अपने एक दिवसीय देवघर दौरे पर आने वाले हैं। अभी तक के कार्यक्रम के अनुसार प्रधानमंत्री देवघर में द्वादश ज्योतिर्लिंगों में सर्वश्रेष्ठ कामना लिंग बाबा बैद्यनाथ की पूजा अर्चना करेंगे। बाबा पर जलार्पण के बाद वह देवघर कॉलेज मैदान में आम जनसभा को भी संबोधित करेंगे। इसको लेकर अलग अलग स्तर पर तैयारियां शुरू कर दी गई है। Jharkhand में संताल परगना के रास्ते मानसून आने की संभावना है। वहीं इस साल भी मानसून सामान्य रहने की उम्मीद जताई गई है। मौसम विभाग ने 13 और 14 जून को तेज आंधी पानी को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। साथ ही राज्य के उत्तर पश्चिमी भागों में कहीं कहीं लू चलने की भी चेतावनी जारी की है। बता दें, मौसम केंद्र रांची के प्रभारी अभिषेक आनंद ने कहा है कि इस बार मानसून संताल परगना क्षेत्र के साहेबगंज के रास्ते Jharkhand में प्रवेश कर सकता है। इस दौरान अच्छी बारिश की संभावना है। उन्होंने कहा कि संभावना है कि राज्य में मानसून 15 या 16 जून को आ जाएगा। 15 जून से तकनीकी योग्यताधारी स्नातक स्तरीय परीक्षा के लिए करें आवेदन। Jharkhand तकनीकी विशिष्ट योग्यताधारी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के अंतर्गत पाँच सौ चौरानवे पदों पर नियुक्ति की जाएगी। प्रतियोगिता परीक्षा के लिए 15 जून से ऑनलाइन आवेदन जमा होगा। ऑनलाइन आवेदन 13 जुलाई की मध्य रात्रि तक जमा होंगे। बता दें, 16 जुलाई के मध्य रात्रि तक परीक्षा शुल्क का भुगतान किया जा सकेगा। वहीं फोटो व हस्ताक्षर अपलोड कर समर्पित आवेदन पत्र का प्रिंट आउट लेने के लिए 19 जुलाई की मध्यरात्रि तक वेबसाइट पर लिंक उपलब्ध रहेगा। नीतीश कुमार के मंत्री पर हमला करने वाला गिरफ्तार। रांची के मेन रोड में उपद्रव के दौरान बिहार के पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन पर हमला मामले में पुलिस ने एक आरोपित को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने सुखदेव नगर थाना क्षेत्र के पहाड़ी टोला निवासी अनीस को गिरफ्तार किया है। वह इम्तियाज का पुत्र है। इंस्पेक्टर संजय कुमार ने बताया कि एक आरोपित को गिरफ्तार किया गया है, उससे पूछताछ की जा रही है। मालूम हो कि बीते 10 जून को जुमे की नमाज के बाद रांची में भारी हिंसा उपद्रव हुआ था। इस दौरान मेन रोड में बिहार सरकार के पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन की गाड़ी पर उपद्रवियों ने हमला किया था।
बाबा मंदिर में पाँच हजार से अधिक श्रद्धालुओं ने किया जलार्पण। रविवार को बाबा मंदिर में जलार्पण करने आए भक्तों की काफी भीड़ देखी गई। श्रद्धालुओं की कतार मानसरोवर तक पहुँच गया। भीड़ अधिक होने के कारण दोपहर दो बजे तक पूरा फुट ओवर ब्रिज भक्तों से भरा रहा। भक्त कतार में बोलबम एवं हर हर महादेव का नारा लगाते रहे। वहीं शीघ्र दर्शनम कूपन लेकर जलार्पण करने वाले भक्तों की कतार भी मंदिर प्रशासन भवन से बाहर निकलकर मंदिर परिसर तक पहुँच गया था। पट बंद होने तक पाँच हजार से अधिक भक्तों ने कूपन लेकर जलार्पण किए। भीड़ को कंट्रोल करने के लिए दंडाधिकारी व पुलिस बल पट बंद होने तक मेहनत करते दिखे। साइबर अपराधियों ने पलामू कमिश्नर का बनाया फेक व्हाट्सएप अकाउंट। पलामू में साइबर अपराध की घटनाएँ तेजी से बढ़ रही है। साइबर अपराधियों का मनोबल इतना बढ़ा हुआ है कि वे लोग प्रशासनिक पदाधिकारियों के साथ भी साइबर अपराध करने से बाज नहीं आ रहे। यही वजह है कि तीन दिनों के अंदर पलामू के दो अधिकारियों डीसी व कमिश्नर का फर्जी व्हाट्सएप अकाउंट बनाया गया। दो दिन पहले साइबर अपराधियों ने पलामू के उपायुक्त शशि रंजन की तस्वीर का प्रयोग करते हुए व्हाट्सएप का फर्जी अकाउंट बनाया था। इसमें मोबाइल नंबर अठहत्तर चौदह बत्तीस ग्यारह बहत्तर का प्रयोग किया गया है। आज साइबर अपराधियों ने पलामू के प्रमंडलीय आयुक्त जटाशंकर चौधरी के नाम से फर्जी व्हाट्सएप अकाउंट बनाया है। नीरज सिन्हा ने कहा, नहीं बख्शे जाएँगे रांची हिंसा के दोषी। Jharkhand के डीजीपी नीरज सिन्हा रविवार को रांची के मेन रोड सहित अन्य प्रभावित इलाकों का जायजा लेने पहुँचे। उन्होंने पूरी घटना की बारीकियों से जाना। उन्होंने पूरे इलाके में सख्ती बरकरार रखने, हर स्थिति में अलर्ट मोड पर रहने और दोषियों को चिन्हित कर गिरफ्तार करने का निर्देश दिया। इस दौरान डीआईजी अनीश गुप्ता, रांची एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा सहित कई वरीय पुलिस पदाधिकारी मौजूद थे। इस दौरान डीजीपी ने कहा कि कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया है, पुख्ता सबूत के बाद ही लोगों को दबोचा जा रहा। जो लोग भी हिंसा में शामिल थे उन्हें किसी भी हाल में नहीं बख्शा जाएगा। शिक्षकों के तबादले पर सरकार का बड़ा फैसला। Jharkhand में शिक्षकों के तबादले के लिए अब विकास आयुक्त की अध्यक्षता में कोई कमेटी गठित नहीं की जाएगी। असाध्य रोग से ग्रसित शिक्षकों पर स्थानांतरण के सामान्य नियम लागू नहीं होने हैं। वर्ष 2019 में लागू शिक्षक स्थानांतरण नीति में कहा गया था कि असाध्य रोग से ग्रसित शिक्षकों से संबंधित अपवाद को अत्यंत विशेष परिस्थिति में रखा जाएगा तथा केवल अति विशेष परिस्थिति में ही उनका स्थानांतरण हो सकेगा। इस तरह के अनुरोध पर विचार करने के लिए विकास आयुक्त की अध्यक्षता में एक कमेटी गठित की जानी थी, जिसमें स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग तथा कल्याण विभाग के सचिव सदस्य तथा माध्यमिक एवं प्राथमिक शिक्षा निदेशक सदस्य होते हैं।
बालू के नाम पर हो रहा बड़ा खेल। Jharkhand राज्य खनिज विकास निगम ऑनलाइन आवेदन करने वाले लोगों को बालू उपलब्ध कराने लगा है, लेकिन इसमें ट्रांसपोर्टर अड़ंगा लगा रहे हैं और सरकार पर कीमतें बढ़ाने का दबाव बनाए हुए हैं। यहां तक कि खूंटी में शनिवार की रात मारपीट की नौबत आ गई और खनन कंपनी के प्रतिनिधियों को थाने में शिकायत करने के बाद ही राहत मिली। बता दें, इस बीच कई लोगों से मारपीट भी की गई। गुमला में भी कहीं-कहीं खनन कंपनियों को स्थानीय लोगों के विरोध का सामना करना पड़ रहा है। सरकारी स्कूलों में नए सेशन में शुरू होगी शारीरिक शिक्षा की पढ़ाई। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पहली से बारहवीं में नए शैक्षणिक सत्र से शारीरिक शिक्षा की पढ़ाई शुरू हो जाएगी। पहली से पाँचवीं तक खेल खेल में बच्चों को शारीरिक शिक्षा के बारे में जानकारी दी जाएगी, जबकि छठी से आठवीं में प्रदर्शन विधि से इसकी पढ़ाई होगी। बता दें, नौवीं से बारहवीं में शिक्षण और प्रदर्शन विधि से शारीरिक शिक्षा की पढ़ाई होगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है। जुलाई से शुरू होने वाले शैक्षणिक सत्र में इसे लागू किया जा सकेगा। वोटर लिस्ट के आधार पर चलेगा सर्वजन पेंशन योजना। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आदेश के बाद सर्वजन पेंशन योजना के अधीन राज्य के सभी योग्य व्यक्तियों को विशेष अभियान चलाते हुए सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना से जोड़ने की योजना पर सरकार ने कार्य शुरू कर दिया है। मुख्यमंत्री ने इस कार्य का शुभारंभ गुमला से किया है। एक अनुमान के अनुसार मतदाता सूची में अंकित उम्र के आधार पर 60 वर्ष से अधिक उम्र वाले मतदाताओं की संख्या एवं वृद्धा पेंशन प्राप्त कर रहे लाभुकों की जिलावार संख्या की समीक्षा करने पर पंद्रह लाख तीन हजार चार सौ छियासी लोग सर्वजन पेंशन योजना से जुड़े हुए नहीं पाए गए। ऐसे ही लोगों को इस योजना का सीधा लाभ मिलेगा। Jharkhand के स्टूडेंट का जैसे जैसे बढ़ता जा रहा क्लास, कमज़ोर होते जा रहे बच्चे। राष्ट्रीय स्तर के साथ Jharkhand में बच्चे भी कक्षा बढ़ने के साथ पढ़ाई में कमज़ोर होते चले जाते हैं। राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे रिपोर्ट 2021 के अनुसार Jharkhand की सभी कक्षाओं में बच्चों का औसत अंक राष्ट्रीय स्तर की तुलना में कम है। हालाँकि कक्षा आठवीं व दसवीं में यह अंतर कम है। सर्वे में तीसरी, पाँचवीं, आठवीं व दसवीं के विद्यार्थियों की परीक्षा ली गई थी। इसमें सरकारी, निजी, सरकारी सहायता प्राप्त व केंद्रीय विद्यालय के बच्चे शामिल हुए थे। निजी व केंद्रीय विद्यालयों के बच्चों का रिजल्ट राज्य के सरकारी व सरकारी सहायता प्राप्त बच्चों की तुलना में बेहतर है। कांग्रेस की नौ संकल्प कार्यशाला। राजस्थान के उदयपुर में कांग्रेस पार्टी के चिंतन शिविर में लिए गए निर्णय के आलोक में देश भर के साथ साथ Jharkhand के सभी जिलों में भी नौ संकल्प कार्यशाला का आयोजन किया जा रहा है। इस क्रम में लोहरदगा में भी कांग्रेस की ओर से एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस मौके पर मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि संगठन का विस्तार और संगठन को आमजनों तक पहुंचाने के लिए इस कार्यशाला का आयोजन किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हमारी मजबूती का अर्थ तभी निकलेगा जब हम लोगों को पार्टी से जोड़ेंगे।
देवघर सुल्तानगंज के बीच चलेगी स्पेशल ट्रेन। रेलवे ने दो साल बाद हो रहे श्रावणी मेले की तैयारियों में तेजी कर दी है। इस दौरान आसनसोल डिवीजन के डीआरएम परमानंद शर्मा समेत रेलवे के कई पदाधिकारी ने जसीडीह, देवघर और बासुकीनाथ रेलवे स्टेशन का निरीक्षण करते हुए यात्रियों की सुविधा का जायजा लिया। इस मौके पर डीआरएम श्री शर्मा ने कहा कि दो साल बाद इस साल श्रावणी मेला का आयोजन होने वाला है, जिस कारण 30 से 40 फीसदी अतिरिक्त भीड़ बढ़ने वाली है। यात्रियों और श्रद्धालुओं की सुविधा और सुरक्षा पर विशेष ध्यान देने की बात कही। इसको देखते हुए चारों स्टेशन पर अतिरिक्त टिकट काउंटर बढ़ाए जाएंगे। बाल श्रम मुक्त बनाने के लिए पलामू के होटलों में रेड। बाल श्रम मुक्त जिला बनाने के लिए पलामू जिले में छापेमारी अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में पलामू जिले में टास्क फोर्स ने छापेमारी कर तीन बाल श्रमिकों को मुक्त कराया। गढ़वा रोड स्थित पलामू ढाबा एंड रेस्टोरेंट में छापेमारी की गई। वहां कार्य कर रहे तीन बाल श्रमिकों को मुक्त कराया गया। इस मामले में संचालक के खिलाफ चैनपुर थाना में बाल एवं किशोर श्रम अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत प्राथमिकी भी दर्ज कराई गई है। सिर्फ छह थाना क्षेत्रों से लागू है धारा 144। रांची उपायुक्त। Jharkhand की राजधानी रांची में मचे बवाल के बाद अब स्थिति धीरे धीरे सामान्य होने लगी है। लोगों की आवाजाही सामान्य दिनों की तरह ही जारी है, लेकिन पुलिस बल हर जगह पर तैनात है। प्रशासन ने रांची के 12 थाना क्षेत्रों में धारा 144 लागू कर दी थी, जिसमें से छह इलाकों में से ये धारा हटा ली गई है। रांची के डेली मार्केट समेत छह थाना क्षेत्रों में ही अगले आदेश तक धारा 144 लागू रहेगी। इसकी जानकारी डीसी छवि रंजन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है। देवघर उपायुक्त बुरे फंसे। देवघर के उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री राजभवन के अधिकारियों का भी फोन नहीं उठाते। राज्यपाल रमेश बैस इससे काफ़ी नाराज बताए जाते हैं। उन्होंने इसे गंभीरता से लेते हुए इसकी शिकायत मुख्य सचिव सुखदेव सिंह से भी की है। राज्यपाल उपायुक्त के विरुद्ध कार्रवाई का भी आदेश जारी कर सकते हैं। दरअसल राज्यपाल रमेश बैस के पिछले दिनों देवघर के दौरे के पहले राजभवन के वरीय अधिकारियों ने कई बार फोन कर देवघर के डीसी मंजूनाथ भजंत्री से संपर्क करने की कोशिश की। देवघर के उपायुक्त ने अधिकारियों का फोन ही नहीं उठाया। हेमंत सोरेन ने बीजेपी से पूछा, हमने सरना आदिवासी धर्म कोड पास कराया। जनजातीय समुदाय के लिए जनगणना में सरना आदिवासी धर्म कोड की मांग पर एक बार फिर राज्य में सियासी संग्राम तेज होगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इसे लेकर मुखर हैं। गौरतलब है कि विधानसभा का विशेष सत्र आहूत कर उन्होंने जनगणना में सरना आदिवासी धर्म कोड शामिल करने का प्रस्ताव सर्वसम्मति से पारित कराकर केंद्र को भेजा था। इस पर अभी तक कोई निर्णय नहीं हुआ। इधर जनजातीय समुदाय को लुभाने की नई सिरे से आरंभ हुई राजनीति में भाजपा ने सम्मेलन कराया तो सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने इस मुद्दे को उछालते हुए उसकी घेराबंदी आरंभ कर दी है।
Jharkhand में महंगी होगी गांव की जमीन। एक अगस्त से पलामू के ग्रामीण क्षेत्रों की जमीन की कीमत बढ़ जाएगी। बढ़ी हुई कीमत पर ही जमीन का निबंधन होगा। इसके मद्देनजर Jharkhand सरकार ने जमीन की कीमतों का मूल्यांकन करने का निर्देश जारी कर दिया है। प्रत्येक दो साल पर जमीन की कीमत बढ़ाई जाती है। पिछले साल यानी 2021 में शहरी क्षेत्रों की जमीन की कीमत बढ़ाई गई थी। इस साल ग्रामीण क्षेत्रों की जमीन की कीमत में न्यूनतम दस फीसदी वृद्धि की जाएगी। नया दर एक अगस्त 2022 से लागू होगा। इसके लिए पलामू में जमीन की कीमतों के मूल्यांकन की तैयारी है। बता दें, राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग Jharkhand सरकार के संयुक्त निबंधन महानिरीक्षक ने पलामू समेत Jharkhand के सभी जिलों के जिला अवर निबंधन को पत्र लिखकर ग्रामीण क्षेत्रों की जमीन का मूल्यांकन का निर्देश दिया है। खाद्य सुरक्षा इंडेक्स में Jharkhand का देश में सोलहवां स्थान। बाजारों, होटलों, रेस्टोरेंट आदि में लोगों को सुरक्षित खाद्य पदार्थ की उपलब्धता सुनिश्चित कराने को लेकर राज्य में की जा रही पहल संतोषजनक नहीं है। तभी तो राज्य खाद्य सुरक्षा इंडेक्स में Jharkhand आधा अंक भी जुटा नहीं सका। विभिन्न मानकों में तय किए गए अधिकतम सौ अंकों में Jharkhand महज साढ़े इकतालीस अंक लाकर पूरे देश में सोलहवें स्थान पर रहा है। भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकार द्वारा विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस के अवसर पर सात जून को जारी रिपोर्ट में यह बात सामने आई है। धन्यवाद।